लाज टक जरूर देखें क्योंकि इस ही वीडियो में इस चैप्टर का पूरा कॉंसेप्ट किलियर हो जाएगा वो भी एक ही ट्रिक से तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो तो देखें दोस्तों इस चैप्टर में कुल 6 कंडिशन होता यानि कि 6 टाइप से परशन पूछा जाता है तो यहाँ पर सबसे पहले आप इन 6 कंडिशन को समझ लें कि कहां पर आपको किस तरह से कोशन को सॉल्व करना है सारे टाइप के परशन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर हम एक ही ट्रिक का यूज़ करेंगे वो हमारा ट्रिक क्या है स्पीड टैम और डिश्टेंस पर हम सुरू से सॉल्व करते हैं उस फॉर्मूला को वो हमारा ट्रिक क्या हो जाएगा देखिए कहने का यहां यह मतलब है कि माल यह जाए कि यहां पर एक ट्रेन है जिसका कुछ लंबाई होगा और कोई स्पीड से यह चल रहा होगा इस दिशा में और यहां पर एक आदमी खराया आदमी के जगा पर यह तो यहां पर पेड़ हो पोल हो खंबा हो यानि कोई ऐसा हो जिसका खुद का लंबाई हो तो ऐसी प्रिश्टीती में ट्रेन की लंबाई के साथ इसका लंबाई नहीं जोड़ा जाएगा क्योंकि इसका कोई लंबाई ही है ठीक है तो इसका एक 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 ग्जाम्पल देखेहा आप एक इसका दम कीलیर हो जाएगा जैसे यहां पर पटी घंटे के चाल से चल रही है तो railway line के निकट खड़े एक वैक्ती को पार करने में कितना समय लेगी तो इसे solve करने के लिए हम वही formula का use करेंगे distance बराबर speed into time तो देखे distance में हम क्या लिखेंगे distance में हम लिखेंगे train की लंबाई ठीक है क्योंकि वैक्ती की कोई लंबाई ही नहीं है तो इसमें हमें distance में लंबाई इसकी लंबाई तो जोड़नी नहीं है सिर्फ train की लंबाई यहाँ पर हम distance की जगा लिख देंगे 100 meter ठीक है यहाँ पर distance में है तो speed किलो में है तो इसे हमें change करना पड़ेगा meter per second में तो यहाँ पर आप देखें meter per second में कोई चीज अगर दिया वाई इसे हमें kilometer में बदल लाओ तो हम 18,05 करते हैं क्योंकि हम कम से जादे में जा रहे हैं कम से जादे में जाना है तो बड़ी संख्या से गुना करेंगे यानि अथारा बटे 5 से गुना करेंगे और अगर kilometer से हम meter per second में जा रहे हैं यानि जादे से हम कम में जा रहे हैं तो हमें संख्या कम चाहिए तो हम चोटी संख्या से गुना करेंगे यानि 5 बटे 18 से गुना करेंगे तो यहाँ पर हमें कीलो मीटर परावार को मीटर पर सिकेंड में चेंज करना है तो गुना हम 5 बटे 18 करेंगे और यहाँ पर गुना में टाइम टाइम ही हमें निकालना है तो टाइम के जगा टी को वैसे ही छोड़ देंगे तो देकिए, यहाँ पर 0 से 0асть कड़ जाएगा यह दोनों और 18 तीन से कड़ जाएगा 6 बार में और यहाँ पर यह दस है, पाश से कड़ेगा 2 बार में तो इसे हम कातेज़ेंगे अब यहाँ पर है 6 और यहाँ पर है 2. 6 और 2 को कुला करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा 12 सेकेंड यह हो जाएगा question का answer अब देखिए दूसरा condition आपके सामने है यहाँ पर कहा जा रहा है जब एक train, platform, pool, सुरंग, train आदी को पार करती है तो इनकी लंबाई, train की लंबाई के साथ जोड़ी जाती है यहाँ पर कहने का यह मतलब है, जैसे यहाँ पर कोई एक train है, जिसकी कोई लंबाई है ठीक है, और कोई speed से यह चल रहा है और यहाँ पर एक platform है, platform की जगा, सुरंग हो, train हो, यानि कोई ऐसी चीज हो, जिसकी खुद की लंबाई हो तो टोटल डिस्टेंस में दोनों का लंबाई को हम जोड़ेंगे, क्योंकि इसकी भी कोई लंबाई है और इसकी भी लंबाई, जब यह train ऐसे पार करेगा, यह platform को, तो दोनों की लंबाई को जोड़ा जाएगा ठीक है, यहाँ पर इसके लिए एक example देखते हैं, देखिए, example question आपके सामने है कहा जा रहा है, यहाँ पर, 132 किलो मीटर परती घंटे की चाल्ड से चल रही 110 मीटर लंबाई वाली एक रेल गारी 165 मीटर लंबे एक platform को पार करने में कितना समय लेगी तो इसे solve करने के लिए हम वही formula का use करेंगे, distance बराबर speed into time तो distance की जगा हम train की लंबाई और platform की लंबाई दोनों को जोर के लिखेंगे तो train की लंबाई है 110 मीटर और प्लस करेंगे platform की लंबाई 165 मीटर अब यहां पर हमें speed लिखना है देखिए, train के speed यहां पर है 132 किलो मीटर पर 3 घंटा यहां पर हमने distance लिखा है मीटर में, तो हमें speed भी चाहिए मीटर पर सेकेंड में तो किलो मीटर परावर को मीटर पर सेकेंड में change करने के लिए हम 5 बटे 18 से गुना करेंगे ठीक है और हमें यहां पर निकालना है time तो t को हम वैसे ही यहां पर छोड़ देंगे उसके बाद इन तोनों को हम अगर जोड़ देंगे तो यहां आ जाता है 275 अब हमें इसे काट कर लेना है solve तो देखिए इसे कैसे काटेंगे यह 132 और 18 दोनों 6 से कट सकता है तो 132 को 6 से काटेंगे तो 22 बार में कटेंगा और यह 18 चे से 3 बार में कटेंगा अब यहांपर 275 यह 5 से 55 बार में कट जाएगा अब यहांपर आप देख रहे हैं यहां 55 है यहां 22 ग्यारा से कट सकता है ये 11 से 2 बाल में कटेगा और 55 बाल में कटेगा ठीक है अब ये 5 और 3 को हम गुना करेंगे तो 15 होगा दो से भाग करेंगे तो टाइम हमारा क्या निकलेगा 15 बटे 2 याने की साथ साथ सेकेंड ये हो जाएगा एंसर अब चलिए तीसरा कंडिशन देखते हैं देखी यहां पर कहा जा रहा जब दो ट्रेन एक ही दिसा में चलती है तो दोनों ट्रेन की चाल को घटाया जाता है जबकि दोनों ट्रेन की लंबाई हमेशा जोड़ी जाएगी देखी यहां पर कहने का मतलब यह है कि मालियज है कि यह एक ट्रेन है जो इस दिसा में जा रहा है किसी स्पीट से और यहां पर एक दूसर ट्रेन है जो इसी दिसा में जा रहा है कोई स्पीट से तो ऐसी इस्तीति में दोनों की स्पीट को हम आपस में घटाएंगे क्योंकि एक ही दिसा में जा रहा है और दोनों का कुछ-कुछ जो लंबाई होगा दोनों के ट्रेन के लंबाई को हमेशा हम चोड़ेंगे ठीक है इसके लिए एक्जामपल देखते हैं देखिए कोशन यहां पर आपके सामने है कहा जा रहा है दो ट्रेन जिसकी लंबाई 100 मीटर और 120 म हमें लेगी तो इसे भी स्वालब करने के लिए वही फॉर्मूला का हम यूज करेंगे डिस्टेंस पराबर स्पीड इंटो टाइम तो डिस्टेंस की जगा पर हम दोनों ट्रेन की लंबाई को जोड़ेंगे पहले रेल गारी की लंबाई है 100 मीटर और दूसरी रेल गारी की स्पीड है कीडो मीटर पर आवर में हमें इसे चेंज करना पड़ेगा मीटर पर सेकेंड में तो गुना पांच बटे अठारा हम करेंगे और गुना में टाइम वैसे ही रहेगा ठीक है तो इन दोनों को जड़ेंगे तो यहां तो 220 आजाएगा और इसको जब हम माइनस करें तो यहां आजाएगा अठारा और गुना में तो वैसे ही रहेगा ठीक है अब इसे काट इसे बाहपर बहेंे तो यहां पर 18-18 यह दोनों केंसिल हो जाएगा 225ध कर जाएगा 44 बार में तो टाइम हमारा निकल गया 24 सेकिन यह हो जाएगा एंसर अब देखे चौता कंडिशन आपके सामने है जब दो ट्रेन उसकी विपडित दिशा में चलती है तो दोनों ट्रेन के चाल को जोड़ा जाता है तथा दोनों ट्रेन की लंबाई भी जोड़ी जाएगी यहां पर कहने का मतलब यह है कि माल लिया जाए कि कोई यहां पर एक ट्रेन है जो इस दिशा में जा रहा है किसी स्पीट से और यहां पर एक दूसरा ट्रेन है जो इस दिशा में आ रहा है कोई स्पीट से दोनों विपडित दिशा में चल रहा है तो ऐसी परिस्तीती में हमें क्या करना पड़ेगा दोनों ट्रेन की लंबाई को तो हम हमेशा जोड़ेगे और दोनों का स्पीड जो होगा ये भी जुट जाएगा जब दोनों विप्रिट चल रहा है तो इसके लिए एक्जामपल देखते हैं देखें कोशन यहां पर आपके सामने है कहा जा रहा है कि दो ट्रेन जिसकी लंबाई 137 मीटर और 163 मीटर है विप्रिट दिशा में एक दूसरे की तरफ 42 किलो मीटर परती घंटा और 48 किलो मीटर परती घंटे के चाल से चल रही है तो दोनों ट्रेन एक दूसरे को पार करने में कितना समय लेगी तो चलिए इसे सौल्व करते हैं डिस्टेंस बरवर स्पीड इन्टो टाइम तो डिस्टेंस की जगह हम दोनों ट्रेन की लंबाई को जोड़ेंगे 1307 मीटर और 160 मीटर को दोनों को हम जोड़ेंगे और दोनों का जो स्पीड है ये दोनों speed को भी यहाँ पर हम जोड़ेंगे क्योंकि दोनों विपरी चल रहा है तो 42 km पर 30 गंटा और 48 दोनों को जोड़ेंगे ये km per hour में है, distance मीटर में है तो इसे हमें change करना पड़ेगा मीटर पर second में तो change करने के लिए हम 5.18 से गुना करते हैं और time हमें निकालना है तो गुना में T वैसे ही रहेगा इन दोनों को जोड़ेंगे तो 300 आजाएगा इन दोनों को जोड़ेंगे तो 90 आजाएगा और गुने में हो जाएगा 5.18 और गुने में time अब इसे हमें काट कर लेना है solve तो यहाँ पर 90.18 से कर जाएगा पांच बार में इसे हम काट देंगे यह 300 पहले पांच से कटेगा साथ बार में इसे काट देंगे फिर यह पांच से साथ कर जाएगा बारा बार में इसे हम काट देंगे यहाँ पर बच रहा है 12 और यहाँ पर बच रहा है T यानि कि time हमारा निकल गया है 12 सेकंड यह हो जाएगा answer अब देखें पांचवा condition आपके समने है यहाँ पर कहा जा रहा है जब एक train उसी दिसा में पैदल चल रहे मनुस्य को पार करती है तो ट्रेन के चाल से मनुस्य के चाल को घटाया जाएगा लेकिन ट्रेन की लंबाई के साथ मनुस्य की लंबाई हमेशा शुनने होगी तो देखे यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर एक ट्रेन है जो किसी स्पीट से इस दिसा में जा रहा है और यहां पर एक आदमी है जो ये भी इसी डिसा में जा रहा है किसी स्पीट से तो ऐसी परिस्तीती में हमें क्या करना है कि दोनों की स्पीट को आपस में हम घटाएंगे क्यों घटाएंगे क्योंकि दोनों एक ही डिसा में जा रहा है और distance की जगा हम क्या लिखेंगे? distance की जगा सिर्फ हम train की लंबाई को लिखेंगे क्योंकि मनुस की लंबाई तो होती ही नहीं इसलिए मनुस की लंबाई को हमें यहां पर distance में नहीं एट करना है तो इसके लिए example देखते हैं मनुझ से को पार करने में कितना समय लेगी तो इसे भी solve करने के लिए वही formula का हम यूज करेंगे distance बराबर speed into time तो distance की जगा हम सिर्फ train की लंबाई को यहां पर लिख देंगे 150 मीटर ठीक है और यहां पर speed दिया वा है train का भी और मनुझ से कभी दोनों एक ही दिसा में जा रहा है इसलिए दोनों को हम घटाएंगे यानि 68 माइनस करेंगे ठीक है और यह किलू मीटर पर आवर है तो हमें मीटर पर सेकिंड में चिंज करना होगा तो गुना पांच बटे 18 अकुने में time ठीक है अब यहां पर दोनों इस vpte कば गता हैंगे तो यहां पर तो 60 ही आएगा ठीक है 60 ही buy उभाक Ishar to वैसी ही है अब यहां पर इसे हमें काठ करके लें i blood salt तो यहां पर जीरो जीरों यह दोनों कठ जाएंगा यह 18 छे से 30 वर में कठ जागे इसे हम काट देंगे अब ये 15, 15 से 3 बार में कटेगे इसे भी हम काट देंगे यहां पर बच रहा है 3 और यहां भी है 3 तो टाइम हमारा क्या निकलेगा आप 3 को 3 से गुना करेंगे 9 सेकेंड हो जाएगा ये हो जाएगा एंसर अब चलिए लाश्ट कंडिशन देखते हैं देखी यहां पर का जा रहा है जब एक ट्रेन उसके विपरीद दिसा से आ रहे मनुस को पार करती है तो ट्रेन की चाल में मनुस के चाल को जोरा जाएगा लेकिन ट्रेन की लंबाई के साथ मनुस की लंबाई हमेशा शुनने होगी देखी यहां पर कहने का ये मतलब है कि माल या जाए कि यहां पर एक ट्रेन है जो इस दिसा में जा रही है किसी स्पीट से और यहाँ पर एक आदमी है जो यह आ रहा है इस दिसा में आ रहा है किसी स्पीट से तो ऐसी परिस्तिती में क्या हम करेंगे distance की जगा पर तो सिर्फ हम train की लंबाई को ही लिखेंगे क्योंकि मनुस्य की लंबाई तो होता नहीं है उसके विपरित दिसा से 7 km पर ती गंटा के चाल से आ रहे है मनुस्य को पार करने में कितना समय लेगी तो इसे भी सॉल्व करने के लिए हम वही फॉर्मूला कर यूज करेंगे distance per hour speed into time distance की जगा पर सिर्फ हम ट्रेन की लंबाई को यहां पर लिखेंगे 220 मीटर ठीक है और यहां पर speed की जगा पर हम लिखेंगे दोनों के speed को जोड़के क्योंकि दोनों विपरित दिशा में चल रहा है तो 69 पर प्लस करेंगे 7 यह km पर आवर में दिया वा है तो यहां पर आप देख रहा है कि 66 है और यह 220 है और यह जिल्व है है 220 को पांच से उय बार में कर जाएगा और यहां पर है 6 यह इत्व कर जाएगा यह वाले 6 से 3 बार में ٹाक है 4 और 3 को गुना करेंगे तो यहां टाइम निकल के आ कर जायेगा 12 सेकंड ये हो जाएगा question का answer तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने आपको train का पूरा concept बता दिया है अब इसके next part में हम इससे related जितने भी प्रश्ण होंगे exam में पूछे जाते हैं सारे type के प्रश्णों को हम solve करेंगे तो इसके next part के वीडियो देखना आप बिल्कुल भी ना भूले और ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो वीडियो पे like जरूर से जरूर कर दें और अगर इस channel पे आप नए हैं तो channel को